देखिए अब हम do while loop पढ़ रहे हैं हम for loop पढ़ चुके हैं और उसके बाद हमने while loop भी पढ़ा do while loop आखरी loop है जो कि हम पढ़ रहे हैं और जैसे कि आप नाम से देख रहे हो do while मतलब पहले करो उसके बाद while की condition हम check करेंगे यही difference आजाता है do while loop में और बाकी के loops जो हमने पढ़े थे इसका syntax सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर पता देता हूँ syntax इसका कुछ इस प्रकार होगा do सबसे पहले आप यह वाला code जो मैंने braces के अंदर लिखा है यह करो और इसके बाद यहाँ पे while में आप यहाँ पे ऐसे condition चेक कराओगे ठीक है तो यहाँ पर आप important बात देखो जो condition checking है condition checking जो है वो last में हो रही है beginning में नहीं हो रही है that means कि minimum हम एक बार एक बार तो यह वाला code execute कराएंगे ही कराएंगे बले ही condition आपकी false क्यों न हो जाए यह सबसे बड़ा difference है आपका जो do while loop और जो differentiate करता है आपको किसे while loop और force है वहाँ पे पहले condition true होती है उसके बाद ही process के अंदर block के अंदर entry होती है बट यहाँ पे पहले block के अंदर entry होती है और उसके बाद आपकी condition check होती है ठीक है अगर condition false होई एक बार तो यहाँ पे entry ले लिया लेकिन second time वो entry नहीं ले पाएगा second time entry कब लेगा जब condition आपकी true होगी